असलाम अलेकूम मेरा नाम सोफिय है और आज मैं आपके साथ सेवन जिरो कोस्ट लो कोस्ट किचन ऊग्राइज़िशन की वीडियो शेयर कर रही हूँ सबसे पर में प्लस्टिक फॉल्डिंग रेक बना रही हूँ प्लस्टिक फॉल्डिंग रेक को बनाने के लिए मैं आप प प्लास्टिक हेंगर को भी इस्वाल कर सकते हैं ये स्प्राइश रेक्स वाल कैबनेट के अंदर बहुत अच्छा डिबाइडर बन जाते हैं और काफी आटम्स हमारे वेल सेग्रिकेटेड और और ओग्रिनाइजड रहते हैं मैटर वायर का अपने जागबर फिक्स करने के लिए मैं हॉट गुलू गंड के मदद दे रही हूँ हॉट गुलू गंड से मैं अच्छे था फिक्स करेंगे और फिर बैंडिंग टेप लगाएंगे ताकि ज्यादा मजबूत हो हूँ मेरा यह ओर्गनाजर रेडी हो चुका है लेकिन अपनी जगह पर रखने से पहले हैं मैं इस पर सिलिकॉन जल यूज करूंगे सिलिकॉन जल का यह मकसद है कि यह अपनी जगह पर फिक्स रहे हैं और बाबर सिर के ना आप जाए तो यूज यू यह इवन चूंगा भी यूज कर सकती हैं और मैं यहाँ पर ओर्गनाजर रेडी हो चुका हैं पसंद है तो जुरूर लेकर बटन दबा दें नेक्स्ट एमटी जैम जार फॉर स्पाइसिस स्पाइसिस को और्गनाजर करने के लिए मैं जैम की बोतर को यूज करती हूँ इसे बहुत विजिबल रहते हैं यह लोंग लास्टिंग है ड्यूरेबल हैं और काफ़े अच्छे तरिके से रहते हैं आप चाहे तो इनकी लिट्स को सेम कलर भी दे सकती हैं नेक्स्ट स्पाइस रैक और थर्मपूल शीट अक्सा हमारे कैबनेट के अंदर मसाले पड़े होते हैं और पीछे पड़ेवे मसालों को डूरने के लिए हम तमाम कैबनेट से मजूद स्पैसिस को आगे पीछे करते हैं लहाजा आप इसके तोड़ के लिए मैं यहाँ पर थर्मपूल शीट यूज़ कर रही हूं अपने कैबनेट के मताबिक मायर करने के बाद मैंने कट किया और कट कर लेने के बाद आप मैंने कवर करोंगे कवर करने के लिए मैं आप अख़वार यूज़ कर रही हूं आप चाहे तो वाल पेपर भी यूज़ कर सकती हैं जर्मन ग्लू से मैंने मजबूती देंगे और इसे से हमारे ये स्पैसिस की स्टेफ रेडी हो जाएंगे मैं दो थर्मापूर की मदर से एक, दो और तीन अपने स्पैसिस को और नाइस कर रखोंगे लाइक अस्टेर इस रह से इसे से पीछे मज़ूत तमाम स्पैसिस बिल्कुल विजिबर रहते हैं और वेल औरगनएस लेते हैं आई होब कि आपको औरगनएसर बहुत पसंद आई होगा ये बिकुल जिरो कोस्त लो कोस्त के अंदर एक वेल औरगनएस औरगनाजर रेडी हो चुका है लाइक अ प्रफेशनल Next Plastic Lit Organization from Shopping Bags अख्सब मैं पास कुछ इस तरह के Shopping Bags आते हैं गर पे आप इससे बड़ी जबड़ी जबड़ी और बोरी बना सकते हैं लेकिन यहाँ पर मैं Plastic Lit को Organize करने के लिए हैं शॉपिंग बैक और यह आटे के बोरे को ले रही हूँ मैं इनकी एजिस को ट्रिम करूँगे और उस आटे की बूरे की मदद से इसे मजबूती दूँगे ट्रिम का लेने के बाद मैं कुछ इसरे से फॉल्ड करूँगे कि एक रेटेंगुलर पीस से मैं दो पॉकिट बनाऊंगे एक स्मॉल सेज पॉकिट है और एक लाच सेज पॉकिट स्मॉल पॉकिट के अंदर मैं स्मॉल लिट्स डालूँगी और लाच पॉकिट के अंदर लाच लिट्स रखेंगे और इसे स्टिच करेंगे आप चावल की बूरे को भी समाल करें stitching का ये फाइदा है कि ये जदा मजबूत रहेंगे जदा durable रहेंगे after stitching हम इन्हे fix करेंगे fix करने के लिए में हम एक key use कर रही हूँ आप चाहे तो command hook भी use कर सकते हैं और मेरे ये low cost पे एक जबर्दस किसम का organizer ready है I hope को बहुत पसंद आयोगा next empty oil tin for spatula organization अगर आपके kitchen में draw नहीं है और अपने spatula और पावाव अगरण को organize करने में आपको बहुत दिकत पेशा रही है तो कुछ इस तरह से तेल का रोटीज कर सकते हैं लेकिन ख्याल लेकिए थोड़ा बड़े साइस को और थोड़ा खुल लाओ अगर आपके पास कुछ इस तरह से नहीं है तो आप ice cream की jar को भी यूज कर सकती हैं हम इस oil tin को लेंगे इसके top कट करेंगे और कट करने के बाद मैंने इसमें साफ चावल बढ़ दिये तक बन एक से दो कप और इसमें कीड़े नहीं आने के लिए मैं अपर नमग के डिली यूज कर रही हूँ ताकि इसमें कीड़े ना पड़ें और कुछ एक्स्टर डाली हूँ ताकि future मेरे काम आए चावल का मकसद यह है कि तमाम स्पेचुलास वैल ओर्गनेस्ट रहते हैं यह बाबर हिलते रही है और वो तर्तीब में रहते हैं कुछ इस तरह से आप चाहिए तो परे मेकब ब्रशिस को भी ऐसी ओर्गनेस्ट करके रख सकते हैं प्रिकरिन्ड यूस जो हमारे स्पेचुलास को फ्रेंट पर राखेंगे और वो अटेम जो में कम यूश होते हैं बहुं पीछे रखेंगे इस सारी से वैल ओर्गनेस रहते हैं वह तर्तीब में रहते हैं और बिल्कुल zero cost low cost में हमारा यह organizer ready है opening अप cabinet पर रखें front counter पर बिल्कुल ना रखें कि हमारा counter आप खाली होना चाहिए next empty oil bottle as separator हमारे freeze पगरा के अंदर last bottle के अपरे चीज़ों को organize करने के लिए और बिल्कुल zero cost में organize करने के लिए मैं यहां पर plastic के box यूज़ कर रही हूं इसको मैं अपने freeze के मतविक में गया किया है और फिर मैं इसने cut करूंगे अम वर इनका top portion ही cut होता है cut करने के बाद कुछ इससे मेरे divider बन गया है आप चाहिए तो आपने अपने सबजियां फाल वगरा को भी well organize करके रख सकते हैं और बिकुल एक zero cost में एक जबर्दा सा organizer ready है next polythene bag organization polythene bag organization के लिए मैं यहां पर आटे की बोरे यूश कर रही हैं और इससे में लेबरिंग किया है small size polythene bag and large size polythene bag और इससे बिकुल एक zero cost में मेरे एक organizer ready है आप चाहे तो अपने rack में रखें cabinet के अंदर रखें द्रवाजे के पीछे रखें या इवन अपने command hook लगा कर कुछ इससरे से भी organize करके रख सकती हैं आप चाहे तो plastic bottle को भी use कर सकती हैं टॉप वरे portion को आप इससे cut कर लें और अपने तमाम policy bag को organize करके रखें आई होब कि आपको तमाम organizer बहुत पसंद आया होंगे आपसे इंश्यारा नेक्स वीडियो में फिर मुलाकात होगी कमेंट करके बताएं कि कौन से organizer आपको सब ज़्यादा पसंद आया है होगा ने कि और पसंद आपको सबना डपको ने पसंद दिलат का इस दिलतail कि मॉलस nessOL होगा आपको तो रहें कि मॉलस आपको सब्गाशन थाँ